हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार, सदा रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब करें तिलक अरे मैंने आपको प्रणाम नहीं किया प्रणाम पिताश्री आईश्मान भाव प्रणाम माताश्री सदा सुखी भाव अब मुझे आज्या दीजे पिताश्री पुत्रस मंजस, मैंने तुम्हें आख कुछ बताने और कुछ दिखाने के लिए बुलाया है मैं जानता हूँ पिताश्री, आप दूसरा विवा कर रहे हैं नहीं पुत्र, मेरे बारे में जो तुम्हें ज्यान प्राप्त हुआ है, वो सत्य नहीं है तो सत्य क्या है पिताश्री? आओ, तुम्हें दिखाता हूँ आईए राजकुमार ये देखिए, अलग अलग राजियों के राजकुमारियों की तस्वीरे हैं आईए इन्हें देखिए कन्याए सुन्दर है पिताश्री? तुम्हें इन में से कौन पसंद है पुत्र? विवाह तो आपको करना है पिताश्री? अतह मेरी दूसरी माताश्री आप ही को चुन्नी होगी पुत्र असमंजस हम तुम्हारे विवाह के बारे में सोच रहे हैं इन सुन्द राजकन्याओं में से तुम्हें अपनी पत्नी चुन्नी है असमंजस कौन सी राजकन्याओं तुम्हें पसंद है? कोई नहीं कोई नहीं? हाँ क्यूंकि मेरा विवाह हो चुका है मैंने भक्ती से विवाह कर लिया है माताश्री भक्ती? कौन भक्ती? किस नगर की राजकन्याओं है? नगर का नाम परमधाम है पताश्री और नगर के राजा का नाम है परमेश्वर उसकी पुत्री है भक्ती माताश्री इस भक्ती की जुड़वा बहन है मुक्ती यदि भक्ती मुझ पर प्रसन्न हो गई तो वो अपनी जुड़वा बहन से मेरा दूसरा विवा करा देगी फिर भक्ती और मुक्ती दोनों मुझे परमेश्वर के परमधाम ले जाएंगी हाँ हर कोई यही तो चाहता है क्यों पिताश्री क्यों माताश्री